Welcome again साथियों, आज बात करेंगे गर्वती महिला हैं, क्या खाना खाएं और कौन सा खाना नहीं खाना चाहिए मैं इस्पिसली इंडियन संदर्व में बात करूँगा कि इंडिया में जो गर्वती महिला हैं उनको खाने को लेगे क्या समय स्याय हैं और उनके खाने में कौन-कौन सी चीजे होनी चाहिए और उन चीजों की पूर्ती वो लोग कैसे करेंगे प्रिग्नेंसी के दारान होता क्या है कि अपने मिसरी के ध्यान रखना है और जो बेबी पल रहा है गरवस्ता के दवरान जो टोटल वेट होता है गरती में अराउंग 11 kg के असपास उसको बढ़ाना रहता है एवरेच की बात करें तो साथ से लेके 14 kg के असपास बढ़ाना रहता है बजन और लगभग जो पैड़े की डिवान है लगभग 300 कैलोरी जादा हो जाती ऐसा प्रिग important role होता है जो folic acid होता है वो शुरू वाती जो गर्वस्ता है उसके दौरान बहुत important होता है कि कीज सुरू आपी समय में जो बेबी है उसका brain बनता है spinal card बनती neutral tube जिसको लोग बोलते इसलिए folic acid vitamin B12 इसका बढ़े important role होता है और जैसे दूसरा trimester या ती मेने के बाद फिर जो बेवी का वजन बढ़ने लगता है तो उसमें आरबीसी बनना, मास्वेशिया बनना, बोन बनना इसलिए आइरन और कैल्सियम की जरुत होती है इसलिए ये जो निउट्रीशन है जो गरती महिलाए हैं उनको प्रापर मिलना चाहिए पर समस्य क्या है कि इंडिया में जानकारी ना होने के कारण और काफी सारी लोगने जो गाओं की महिलाए है उनमें उपलब्थ भी ना होने कारण ये सारी चीजे नहीं मिल पाती इंडिया की बात करों तो लगभग अगर हम लोग जैसे जाच कराते हैं जो गर्वती में लें हमारे पास आती हैं जाच करवाने के लिए तो लगभग 70% में खून की कमी होती है और खून की कमी होने से उनको भी समयस्या रहती है जो बच्चे है उसका भी वजन नहीं बढ़ेगा और दूसरी भी समयस्या हो सकती है और जो बेबी होता है जब बर्थ होता है तो उस समय लगभग अपनी देश में ऐसा देखा गया है कि लगभग 50% जाता बच्चे लो वर्थ वेट बेबी हम लोग बोलते हैं मतलब उनका वजन जो धाई किलो है उससे कम रहता है तो ये बड़ी इंपॉर्टन चीज है इसलिए जैसे ही प्रिगनेंसी डाइगनोस होती ही करवासता आपको पता चले आप चहसाहर में हो गाओं में हो कस्वे में हो तुरंट डाप्टर के पास जाना है और कुछ दवाईयां जैसा कि फोली केसिड मैंने बोला फोली केसिड और विटामिन विटर आपको तुरंट स्टार्ट करना चाहिए यह जो फोली केसिड ही हमारे खाने में भी उपलत है लेकिन आजकल का जो खाना है उसमें हो सकता है कि वो बहुत अच्छे से ना मिल पाए और दूसरा की सुरुआत के समय में जायातर मेलाओं को खाना खाने में दिक्कत आती है या तो उनको उल्टी आती है मुग का करने की आदा थे एकदम से सदन चेंज कराना बड़ा मुस्किल रहता है तो एक तो उल्टी होती है उस समय मूड भी स्विंग होता है हर्मोनाल इफेक्ट के काराण मूड का स्वाद भी कड़वा होता है इसलिए फस्ट ट्राइमेस्टर में या जैसे प्रिग्नेंसी पता करने की तो जैसा कि मैंने बुला कि फॉलिक एस्वीड आयरें कैल्सियम और प्रोटीन ये चार इंपॉर्टन चीज़ें और बाकी चीज़ें भी हमें चाहिए मिंदल्स विटैमिन्स और भी होने चाहिए तो फर्स्ट ट्राइश्टर में बात करें तो जैसे फलें वेजट ये बड़ी इंपॉर्टन चीज़ें पानी पीना जैसे ही प्रिग्नन्सी डायमोज होती तो आपको पानी कम से कम तीन से चारल ली्टर पानी पीने और छाल've कर उसमें भी कमी हो जाती है, तो इसलिए आज के लिए भी काफी देखा गया है, कि जब बीच में महिलाएं आती है, जैसे 6 महीने चाहिए, या कोई 9 महीने में आती हैं तो उनमें पानी कमी होने से बच्चे कहा डपलोप्नेट होता है , आपरेशन भी कराना पड़ता है ज्यादा तर महिलाओं को इंडिया की मैं अगर अगर स्विशली बात करूँ कि हम अपनी देश में क्या सला दे सकते हैं गर्वती महिलाओं को तो आपको जैसे ही प्रिग्रेंसी डाइग्नोज हो वैसे ही सबसे पहले तो आप घर का खाना खाना स्टार्ट कर दे और मार्केट का जो खाना होता है जिसमें चिप्स, कुरकुरे, फास्ट फूड है, फ्राइ फूड आइटम है, मिठाईया है, कोल्डिंग्स है, स्पाइसी फूड है और तलाबुना नान बेजी है, सारी चीज़ें आपको बंद करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप ये चीज़ें खा के पेट भरेंगे, तो जो निउट्रेशन वाली चीज़ें है वो आपके सरीर में नहीं आपाएंगे क्योंकि खाने की तो लिम्टेशन है और हमें निउट्रेशन वाला खाना, खाना ही पड़ेगा क्योंकि जो बच्चा है, उसको तो जिन-जिन चीज़ों से उसका सरीर बनता है जिन जिन नियूट्रिशनल फेक्टर से बनता है वो चीजें तो हमें उसको देना ही पड़ेगा जैसे आइरन है कैल्सियम है यह सारी चीजें और विटामिन्स मिंदल्स हैं यह सारी चीजें होनी ही चाहिए एक जो फर्स्ट ट्रिमेस्टर या शुरुआत के तीन महिने होते ह उसमें एक बड़ी समय से आती है कि महिलाओं को उल्टी बहुत आती है मॉर्निंग सीपनेस मतलब सुबह उठते ही उल्टी का आना या कुछ खा पी लिया तो उल्टी हो जाना तो उसमें आप कुछ चीजें ऐसा करें कि एक तो जो खाना है भी उसको आप कम-कम खाने लगे जैसे नार्मली दो या तीन बार खाया जाता है अपने देश में तो आप पांच से शे बार खायें लेकिन थोड़ा थोड़ा खायें तो उससे एक तो उल्टी की संभावना कम होगी एसवी डोगरा कम बनेगा दूसरा खाली पेट आप पानी ना पीएं खाली पेट पानी लेंगे तो जो उल्टी है सुबर के समय वो नहीं होगी एक जो टोस्ट होता है अगर टोस्ट को आप थोड़ा सा तबेपे जला लें दोनों तरफ उससे बड़ा अच्छा इफेक्ट आता है चार्कॉल एक तरीके से बन जाता है तो फिर ये जो उल्टी के समझ से काफी जादा खाने से जादा तेल मसाला खाने से जादा फ्राई एटम खाने से बाहर कर खाने से उल्टी आपको जादा आएगी तो ये भी कुछ important बातें ध्यान रखनी है एक चीज़ आप जाने कि जो शुरुआत का तीन महिना होता है उसमें ज्यादा खाने के जरुआत नहीं होती बलकि अच्छा खाने के जरुआत होती है quantity जादा हो वो important नहीं है क्योंकि उस समय तक बेबी को तो खैर जबत नहीं रहती है क्योंकि वो छोटा अभी रहता है size में लेकिन जो उसका आरगन डिबलफ होता है जैसे की brain या spinal card, heart उगएरा उसके लिए ये important nutrients चाहिए है जो इसलिए आपको quality वाला खाना खाना है pregnancy diagnose होगी तभी से ही फिर iron, calcium, protein ये सारी चीज़े चलने लगेगी अब बाहरा हाल बात करते हैं कि दूसरे और पीसरे trimester में क्या गाना है जैसे कि तीम मेंने हो गया तो या गना है उस समय आपको extra calorie के जरत पढ़ती है और calcium, iron और protein supplement एक चीज़ आप समझें कि ये जो iron की दव बाइया है या protein का powder आता है इससे सरीर को कोई नुकसान नहीं होता लेकिन गरवास था कि दौरान अगर आपका खाना सही नहीं है तो ये चीज़े आपको लेने ही जीए काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जो इस चीज़ को नहीं लेना पसंद करते हैं कि ये दवाईया मुझे लेना artificial चीज़ है नहीं लेना मेरा तो खाने से काम हो जाएगा पुराने के जमाने में ऐसा ही हो जाता था तो वो सारी चीज़े कहने की हैं अब आजकल के जमाने में जैसा लोगों की खाने की आदत हो गई है और जिस तरीकी को खाना मिलता है तो उन सब सिनेरियो में अब यह पास्वल नहीं है इसलिए आप जब भी डाक्टर को दिखाएं या आप गाव में भी रहते हैं तो जो आसा यह नम या पिया सी सीसी में नर्सेस हो गारा मिल जाती है उनसे आइरन केल्सियम की तो गोली ले ही ले और फॉली केस्ट की और एकात कोई मल्टी विटामिन य इन सब की कमीना होने पाएं तो यह सेकंड ट्राइमेस्टर से यह चीजें चालो हो जाती है मतलग कि आपको तीसरे मेने के बाद आरन केल्सियम की गोली और खाना भी आपको बढ़ाना पड़ेगा कि उस समय तक बच्चे का डिपलमेंट टेज होगा उसको जादा केल्सियम यह सारी चीजें बहुत अच्छी होती है एक ग्लास आप दूद प्येगे तो दिन का जितना केल्सियम चाहिए राउंड 1.2 ग्राम चाहिए होता है तो वह आपको उसमें से मिल जाएगा कुछ लोगों को दूद नहीं पचता है लेक्टोज इंटालरेंस हो सकता है तो वह क आइरन जो हरे पत्तिदार सब्चिया होती है पाला को गयरा उसमें नान बेज में जो बीन्स है या गूड इंसम में होता है तो आइरन भी इंपॉर्टन चीज है इसकी टैबलेट भी आती है इसके राबाब विटामिन सी के साथ में अगर आइरन लेंगे तो ज्यादा अच ठीक है प्रोटीन अच्छे से उपलब रहता है अला कि गर्वस्ता बेदरन जो नान बेज होता है जो इंडिया में तरीका होता है तलावुना इस्पाइसी ग्रेवी वाला उस तरीके से नहीं खाने क्योंकि उसमें बहुत फैट रहता है और भी दूसरी मसाले वारा रहते ह जो कि बहुत अच्छी चीज़ है तो कोई दिकत नहीं प्रोटीन पाउडर भी पीना रिलेटिविली ठीक है मतलब वो सस्ते में काम हो जाएगा क्योंकि जो प्रोटीन सोर्स है बेज वाले लोगों के लिए उपलब्द करना मुश्किल है और महगा भी है तो ये कुछ या चिकन या मटन खाते हैं वो जो रोस्टेड हो उस तरीके की चीज़ें खाए उसमें ज्यादा ग्रेवी न खाएं आपको लगता है कि हमारे पास यह जो खाने मैंने बताया है आयरन के लिए कैल्सिम के लिए प्रोटीन के लिए वो चीज़ें गंदनी हो पा रही तो आप तो आप बिल्कुल स्टार्ट करना ही चाहिए और इसके साथ में थोड़ी से हलकी एक्सरसाइज करना है पानी मैंने बोला कि आपको तीन से चाल लीटर रोज का पीना है अच्छी नीन लेना है कोई टेंचन नहीं है आट से दस घंटे थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करें गर्वस्ता के दौरान बेड्रेस की जरूवत उन्हीं लोगों को होती है जिनमें इस्पिसली बोला जाए कि आपको बेड्रेस लेना है बागी मैलाओं को बेड्रेस नहीं लेना है हलका फुलका घर का काम करते रहना है थोड़ा बहुत घूमते रहना है तो ये सारी चीजो प्रोटीन मिल जाए और दूसरे भी मल्टी बिटार्ण मेंडल्स मिल जाए इनकी दवाईया आती है सप्लिमेंट वो भी लेना है क्योंकि उससे शरीर अच्छे से पूर्ती कर पाता है क्योंकि खाना खाना उससे में काफी नुश्किल रहता है तो दवाईयां का अच्छा रास्ता होते हैं इसके लाब आप घर में ऐसे चाबल है डाल है रोटी है इसके लाब सारी सब्जियां है कोई भी तरह की सब्जी हो जो पसंद हो आप कह सकते हैं दही है दूद है पराठा जो बाजरा रागी कुट्टू मतर चना मुंग फली ये सारी चीज़े आप कह सकते और सारे तरह के फल, दो फल छोड़के, एक है पपाया और दूसरा पाइनेपल, पाइनेपल जो कच्छा है या अधकच्छा रहता उसमें कुछ ऐसे एंजाइम रहते हैं जो यूट्रस गरवास है कि अंदर कांट्रेक्शन कराते हैं तो एबोर्शन हो सकता है और पाइनेपल है या ग्रेप सोगरा सारे ले सकते हैं जो आपके आम है इसके अलावा अनार है आमरूद है जिस सीजन में जो सस्ता फल आप केरियम मिलता है वो सबसे बेस्ट होता है फलों के अंदर बिटामिन ए मिंदल एंटी आकसिज़न फाइवर ये सारी चीज़े होती है तो किसी को क कि खाने गर्वती में लें संभीत करें जो नार बेच खाती है अंडे चिकन मटन ये सब ले सकती है ग्रेवी नहीं हो राइट रोस्टेड हो अब कौन सी चीज़े नहीं खाने तो गर्वास्ता के दोरान कुछ इंपार्टर्ट जी आपी जाने की फ्रेस खाना एक तो रखा लेते हैं सला दोगरा ये सब निकाना है कि उनके इंदर बैक्टीरिया रहते हैं दो तीन दरा के एकोलाई है लिस्टीरिया है सालमोनेला है जो की नुकसान कर सकता है और ऐसे ही जो समुद्र की मचलिया या सीफूड दूसरे भी है त्रेव गरा लोब शर ये सब समुद्री जो समुद्री पानी में चीजे रहते हैं उनमें लेड पोईजनिंग या मरकरी पोईजनिंग हैवी मेटल पोईजनिंग हो सकती है तो उनसे भी वो सारी चीजे नहीं लेना है इसके लाबा मिठाईयां है मिठाईयां भी नुकसान गरती है क्यों कि मिठाईयों से क्या होग यह सुगर से कोई निट्रेशन तो मिलता नहीं और वी चीज़ें इसे मैंने सुरूम बताई थी कि फास्ट फूड है, फ्राइड आइटर्म है लिमका, मिरेंडा, कोग विपसी, कुर कुरे, चाइनीज फास्ट फूड यह सारी चीज़ें नहीं लेना यह सारी चीज़ें में ठीक होती है तो यह important चीज़ें गर्मती महिलाओं के लिए कि हमें क्या चीज़ें नहीं खानी है और क्या खानी है, आप यह समझें कि जैसा हम लोग market की चीज़ें जो अच्छी हमें टेस्टी लगती जादा नमग रहता है, जादा सक्कर रहता है वो बन करना है और घर की बनी हुई चीज़ें जो आपको नहीं पसंद हो खाना है क्योंकि वो आप पे डिपेंड नहीं करता है प्रिगनजी के दोरह जो खाना होता है हाँ विटामिन डी बताना रह गया प्रिगनेंसी के दौरा विटामिन डी के ये रोल है कि एक तो इम्मेनिटी हो गरा में उसका रोल होता है साथ में जो हट्टी हमान स्पेस हैं इसलिए मजबूत होती है केल्सियम के अबजाफशन मदद करता है तो विटामिन डी के लिए आपको धूढ में बैटना पड़ेगा इंडिया हम लोग धूढ़ा बाटते नहीं और बिटामिन डी के दूसरे जो सोर्स होते हैं वो कोई खास नहीं होते मतलब जो जीज है पनीर है इस से मुस्पहण होता है लेकिन बिल्कुल ना के बराबर रहता है तो विटामिन डिये चीज छूड गई थी वो भी आप जोड ले तो हमारे देश में जो गरवती महिलाए हैं वो जैसे ही प्रिग्रेंसी स्टार्ट हो जाए खाने पर जरूर ध्यान रखें खाने पर आप ध्यान दोगे तो खून आपका कम नहीं होगा और बच्चे का डिपलक्मेंट पूरा सही से होगा तो डिलिवरी के समय जो परिशानी आती है कि सरीर में पानी कम हो जाना बच्चे का ग्रोथ रुप गई है अपने सरीर में कम बलड है तो खून चड़ेगा सिजेरियन डिलिवरी करानी पड़ेगी तो ये सारी समय से हैं से आप बच्च पाएंगे तो बड़ा इंपॉर्टन बिश्य है तो जो भी गरवती में लाए है उनके घर के परिवार के सदस ये वीडियो देख रहे होंगे तो उनको कुछ हिल्फ हो पाएंगी ऐसी उमीद है थैंक्यू